तो हे गाइज, वाट्स आप आए, हम बैक वी देना दर न्यू वेडियो, आज हम फिर से खेलने माले कस्टूम फाइटर्स और आज जो मैच होने बला है वो रोयल चैलेंजर सुपर किंग्स के साथ सासंग पैंथर का मैच होने बला है, बहुत ही इंट्रेस्टिंग मैच है, यहाँ पर रोयल चैलेंजर सुपर किंग्स का कप्तन है मांधर सिंग धोनी और सासंग पैंथर का कप्तन है अपा दोनों कप्तन आ चुका है, टोस करने के लिए सैसंग पैंथर ने हेट कहा है, और क्या गड़ता है वो इत्कनी के बात है, और यहाँ अपर टेल गीड़ श्रम का शॉट लगाया लेकिन फिल्डर है पहला गेंद डॉट ही बढ़िया गेंद बची डेवियर्स के तरब से एडीड बिल्यार्स नहीं यहां बहुत ही बहतारीन गन्द बजिए ऊट्ड पर एक भी रन नहीं दिया और शिण पे है यहांपम चार निकल गया। तीसरा गेंथ यहां पा समीत का शाट बडिया लागा समीध स्टिफ समीध के यहां पर बढ़िया शाट फिल्ड़ है जित गाज हुइसरा लेना चानहे इहां तरिया काज पक्रा है दुधर दिख रहा था काज पकρα लिया यहां सी nessa सिरुब काज है क्वाइब बाटे अब बाटेशन का फ्वागत कि है पिर गहां जो रूट मेरे शाट ये दूसरा गेंद गेल का बढ़िया शॉर्ट फिल्डर को बिट करेगा चार रन मिलता हुआ यहां पर जो रूट को जो लूट बहुत ही खतरनाक बैटिंग कर रहा है यहां पर और प्रिस गेल को सुवागत क्या है चार रन के साथ टाथी गेंद इसोभर का स्ट्राइक पाग कंड़न डीकॉक और यहां पर बढ़िया शॉर्ट और चार रन मिले का बहुत ही बढ़िया शॉर्फ्र जैब को डामिन्ग और प्रिल्डर के सर खरक得 उपर से उठा भाभाट ही पे बहुत ही पियारा शॉर्फ का दूसरा नहीं किया आप बैटिंग करने आ रहा है स्टीप स्मीद चौथी गेंद मलिंगा का और यहां पर बढ़िया गेंद स्ट्रेट बैट से खेला है यहां पर स्टीप स्मीद में और चारण मिली जाएगा इतिंक मिल गया चारण लेविलियास भागड़ा था लेकिन पाकर नहीं जाएंस आपने बहुत हैं बहुत है प्यादि टाइमिंग किया संग पैंथर को अगर मैच जितना है तो थोड़ा बहुत टो हीटिंग करना पड़े कार पासवी गेंद मलिंगा कार यहां पर एज और आउट कर दिया स्टीप स्मीद को इस बार इनॅट स्मीद को इस बार इ करना पड़ेगा दूसरा गेंद और गैप पे ओ तेड़ी यह तो पकार लेना चाहिए था लेकिन पकार नहीं पाया और पहतरीन चौका सर्थ टाइमिंग क्या दिशा दिखाया हो यहां पर जो रूट तो बहुत ही बढ़िया बैटिंग कर रहा है और तिसरा गेंद राशित क और यहां पर भी बढ़िया शॉट ए भी जाएगा बाउनरी के बाहर चार रूट लिए और तीन लागातार गेंद पर तीन चौका मार चुका है यहां पर राशित खान को जो रूट में अभी भी दो गेंद बाकी है कुछ भी हो सकता है और यहां पर इस बार ओप साइट प का पहला गेंद यहां पर श्विप शॉट मोमद नभी के तरब से गैप पे है फिल्डर भाग रहा है लेकिन पाकर लेगा क्योंकि आउट्पेट आइधिंग स्लो हो गया है दो रून ले रहा है रान आउट का मॉक और यहां पर रान आउट कर दिया है किसको मालूम नहीं मोमद नभी है जो रान आउट हुआ है बहुत ही बहत ही बहत ही बहन फिल्डिंग परस के तरफ से परस खत्का है नेपाल का प्लेः है और यहां पर बहुंआँट नभी ने दो गेंद पर दो रान बनाग के रान आउट हो गया अभी बैटिंग करने आ रहा है इमाद वासिम स्ट्राइक पर है जो रूट और दूसरा गेंद साकीब का और यहाँ पर बहतरीन शॉर्ट विद दा स्पीन शॉर्ट खेला मस्क सॉर्ड है पॉइंट पर फेल्डर नहीं था सो पॉइंट उपर से इसलिए मारा चार रूट मिलता हुआ यहाँ पर जो रूट को साकीब ने पाँच गेंद पर सिर्फ सत रूट दिया है और लास्ट गेंद साकीब का और यहाँ पर बहतरीन शॉर्ट गैप पर है चार रूट मिलता हुआ यहाँ पर इमाद वासिम को बहुत ही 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 बहुत ह चार रन और इसी के साथ 47 रन पे पहुँच चुगा है जो रूट को इसी के साथ जो रूट का फिप्टी 23 गेंद पे 53 रन बहुत ही बढ़िया बैटिंग जो रूट के तराथ से यहाँ पार क्रिस गेल अल्डेटी 14 रन दे चुका है और यहाँ पर लास्ट गेंद पे भी चार रन मिलेगा सो इस ओबर में टोटल 18 रन दिया है क्रिस गेल बहुत ही महेंगा ओबर दूसरा गेंद मुहमद अमीर का और यहाँ पर बढ़िया शॉर्ट गैप पे है फिल्डर है लेकिन भा इमाद वासिम के तरब से यहाँ पर मुहमद अमीर को बैक टू बैक दो गेंद पर चौका मारा है और इस बली गेंद पे भी चार रन आएगा एज लग कर आया लेकिन जैसे भी रान तो आ रहा है ना तो तीन गेंद पर तीन लागा तर चौका आया है यहाँ पर लास्ट ग मालींगा और मालींगा का पहला गेंद श् STEP पर जो डूड जो रूड ने स्वागत कैमा लो पो छे रान के साथ बहुत ही सिग्स मालींगा ने फास्ट और जब बुरिंगर ने आयाय था सिरत चारी रान देगा दो विकेट ले लिया था लेकिन इस बार जो रूड में मालीं जो रूट के तरफ से तो गेंद पर अल्रेडी दस रान आ चुगा है तीसरा गेंद पर भी बढ़िया शॉट और यहां पर भी मिलेगा चार रान जो रूट को ऐसे बैटिंग करने में देखता नहीं है लेकिन अभी कर रहा है तो बढ़िया जो रूट के लिए एक लाइक तो बनता है अभी तीन गेंद बाकी है चौथी गेंद मालिंगा का गुट लेंद पर था लेकिन बहुत ही बढ़िया शॉट गैप पर चार रान निक उठने और यहां पर प्लाम, बेलबे, डबलू, आमपैर भी आउट करा दिया है तो यहां पर तीसरा विकेट मिलता हुआ लसित मालिंगा हूँ अभी बैटिंग करने आ रहा है सैड जड़े जा इस इनिंग्स का लास्ट गेंद स्ट्राइक पर सैड जड़ू क्या करता है दिखता है तो लास्ट गेंद पर बड़िया शॉट मारने की कोशिश लेकिन बैट पर टाची नहीं हुआ यहां पर ससंग पैतन ने 120 रन मनाया सो रॉल जेंजर सुपर किंग्स को जितने के लिए 121 रन चाहिए तो देखता है रॉल जेंजर सुपर किंग्स क्या करता है यह पर पहला गेंद पर ही 4 रन मिलता पराच भाई को यहां पर बहुत ही बाउर्डडी फेल टेनेजस वाला शॉट खेला और राबाधा को पहला गेंद पर ही बाउन्डडी के बाहर बहर भेज दिया दूसरा गेंद राबादा को यहां पर बड़ शोट ओ तेरी क्या शॉट लागा दिया यहां पर चार रन या छे रन चार रन बावनरी के पहली बाउस खा गया ओ भाई दो गेंद पर दो लागा तार चौका मार जिया बरस ने यहां बर रावादा को बहें तैरीन बैटिंग परस के तरफ से अगर यहां से ससंग पंथर को मैच जितना है तो विकेट लेना पड़ेगा जल्दी से जल्दी विकेट लेना पड़ेगा लेकिन यहां पर चार रन निकल गया भाई ऐसे कैसे चितोगे डाट भी नहीं चलेगा विकेट लेना पड़ेगा से ट्रेंड बोल्ट का पहला गेंद स्ट्राइक पर क्रिस गेल पहला गेंद बाउस आ रहा बाउंस ठीक से जर्च नहीं कर पाया अच्छे से टाइमिंग नहीं करा और फिल्डर को क्रॉस भी नहीं करा और यहां पर आउट हो गया क्रिस केल्ड अभी बैटिंग का नहीं आ रहा है सचेंड टेंडल कर दूसरा गेंद ट्रेंड बोल्ट का और यहां पर बढ़िया अगर कीपर ड्राई मार देता तो यह भी कैच हो साकता था लेकिन कीपर ने ट्राई नहीं क्या रहे यार यहां पर एज लगा बहुत ही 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 बहुत और भाई मस्त गोल्ड कर दिया यहां बड़ परस खतका को भाई ट्रेंड गोल्ड इस ओपी बहुत ही बड़िया गेंद बस यारे रिभ्यू किस बाद का भाई तु दो गोल्ड होआ है ना अभी बैटिंग करने आ रहा है रोयल चेलेंजर्स की धरकांज स्टेप स्मेथ ट्र गेंद मिचल स्टार्क का और यहां पर बाउंशार क्यू कर रहा है भाई स्टार्क भाईया प्रेंड बोल्ड के जैसा फुल लेंड पर करके थोड़ा बहुत स्विंग आउट श्विंग एंड दिखाओ हाँ आपर स्विंग विंग करो फूल लेंड देलिवरी करो लेकिन तुम तुम सॉट्पिर्ट डिवरी कर रहे हो और यहां पा श्टीव स्मित तुम्हें चौका पहे चौका मार रहा है ऐसे के अनभास लिए तो मैच कैसे जितोगे इस ओपर का लास्ट गें तो और स्ट्राइक पर सचीन अर्यां पर सचीन और यहां पर सचीन को अलबी दो गेंद पर एक रान बना के सेच्छें टर्ण कर लबी डपली आउट हो गया अभी बैटिंग करने आ रहा है कप्तान MSD प्रेंड बोल्ट उनका दूसरा वर्ड कंटिन्यू कर रहा है स्ट्राइक पैस स्टीप स्मीट और यहां पर पहला गेंद पे ही चौका मार दिया चौका मिलता हुआ पाचवई गेंद ब्रेंड बोल्ट का और यहां पर चारण मिलता हुआ दोनी को बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत धर दिन LEE क binge कर दिया और यहाँ पर यहाँ बहुत ही बहुत ही बहुत ही पाल देया और यहं पर लोग इतना सवे चैद्प टोड़ा सा फुल लेंद से ही मिला तो नो शॉक्ति कि पूल लेंद से ही मिला तो सॉटपिच क्यों घर फूर दुसरा दूसरा ग Aidृब मिचल स्टार का और यहां पर फेर से बैंतर। मत कर के यार मत करें बैंसर करेंगा तो मैच हर जाएगा और यहां पर दूसरा categories दो स्ट्राइक पे स्टिफ स्मित और बोलिंग करने आया राशित खान पहला गेंद राशित खान का और गैप पे शॉट है बहुत ही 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 बहु से तोती गेंद रासित खंकर यहां पर भी गूगलिया रहे यार बहुत ही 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 ब और यहाँ पर मिलेगा चेद्रान MSD को बहुत ही भेऊधरी मेटर लॉम्बा अधे को तर प्रोड भाद यह तरी शॉट है जड़ो को मार दिया अगर यहां पर स्मीत आउट हो गया ना मज़ा जाएगा यार और लास्ट गेंथ इसोवार का बढ़ या स्विच इट और गैप है भाई पॉइंट पे कोई भी फिल्डर नहीं था तो पॉइंट के जो गैप था उधर से घुसा दिया स्ट पर बढ़िया शॉट गैप पर है तो चार रण मिलता हुआ स्टीफ स्मीध को और इसे के साथ स्टीफ स्मीध का 58 गेंथ फ्युप्य वान रन बहुत ही बढ़िया बैंडिंग स्टीफ स्मीध के तरफ से लास्ट गेंथ रासिट खंड का और यहांपर बढ़िया शॉर्ड पे है तो लॉंग पे कोई भी फिल्डर नहीं है तो चार रन मिलता हुआ यहाँ पर स्टिप स्मीथ को यहाँ पर जड्डू आया है उनका दूसरा वाले का श्राइक पर MSD और MSD ने जड्डू को सुवागत किया है चके के साथ और इसी के साथ भाई मैच तो भी खताम होगा भाई जड्डू को क्या 6 धोनी ने और यहाँ पर भाई मैच को खताम कर दिया भाई मैच को खताम ही कर दिया दोनी ने 6 जड्डू ए चौका गया पता नहीं चले चला है अभी तक मुझे क्या है बाई आइटिंग मैच जिद गया क्या नहीं चौका गया है तो थोड़ा बहुत आगे गिर गया अगार होता थो एमेज धोनी फिरनेसिंग आफ इम स्टाइल हो जाता लेकिन याब थोड़ा सा पहले गिर गया यार स्रफ एक रंच चाहिए और एमेज धोनी को 50 करने के लिए 6 रंच चाहिए लेकिन यहापर बहतर इन शॉट तो मार दिया है 6 रंच नहीं जाएगा चौका आई जाएगा और भाई मैच को खतम कर दिया है हाँ पर एमेज धोनी ने क्या खेला है एमेज दोनी लाज पर बहुत ही मारा है धागा खोल दिया है ऐसे मारा और इस मैच को रॉयल जेंजर सुपर किंग्स ने साथ विकेट से अपने नाम किया यहाँ पर प्लेयर आप दा मैच हुआ है स्टीप स्मीट तो होना ही चाहिए बहुत ही खदरनाक बैटिंग क्या स्टी ही नहीं कर लिया 22 रान देकर बहुत ही बड़ी आई यहां पर और आप यहां पर स्टेंडिंग देख सकतो नमबर वन पर है रॉयल जेंजर सुपर किंग्स उसके बाद इसके वर्यार इसके बाद रॉयल टाइगर उसके बाद सासंत पैंतर उसके बाद राइबल्स आफ चुका है नोक आउट स्टेज के लिए और यहां पर व्लचंजर सुपर किंग्स ने 5 मैच पर चार मैच जिता है और चार मैच में ही स्टिव स्मित मैन अब दा मैच हुआ है और जो एक मैच हरा है उस मैच पर स्टिव स्मित चला नहीं इसलिए हार गया उसमेच पर रॉयल बॉल्ट करने वाला परस खत्का को वह बाला गेंद आपको बड़िया लागा क्योंकि वह तो मुझा बहुत लिए लागा हाँ आप ee sving hoke अंदर आया और बोल्ट कर दिया भाई मस्त गेंट था तो आप कमेंट करके बतना आपका फेवरिक मुम्मेंट का है इस मैच के आंदर तो गाइस इस वाले विड़ो इतना है मिलता हूं नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए अपने धियान रहे है खुश रही है मुस्कुरत रही है और मेरा चैनल का इसी सपोर्ट और प्यार सब्सक्राइब करते रहे हैं सब्सक्राइब में तब तक के लिए गुड़ बाई